फ्रेंड्स, आज हम मूंग की बहुत ही हेल्दी और बहुत ही ज़्यादा टेस्टी रेसिपी बनाएँगे। बनाने में बहुत ही आसान है। अगर आप बिजी हैं तो आपके लिए बहुत ही अच्छा है, बहुत ही टेस्टी रहेगा। इसको बनाने के लिए एक कप मूंग लें, उसे आधा घंटा के लिए भिगा दें। अगर आप जल्दी में हो तो इसे ज़रूर बनाएँ, बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनता है। इसके लिए अदरक, लहसुन, मिर्च को बारीक चॉप करके उसे हल्का दरदरा कर ले। आपको इसको बिल्कुल भी पेस्ट नहीं बनाना है। आप या तो इसे दरदरा कूट ले या तो जार में इसे आपको थोड़ा सा ग्राइंड करना है। प्याज को अच्छे से धो के उसे स्लाइसेस में कट करें। आपको इसके बारीक चॉप नहीं करना है, इसे स्लाइसेस में कट करें। और एक टमाटर ले, इसे आपको बारीक चॉप करना है। फिर एक पैन ले, उसमें तेल गरम करें, उसमें थोड़ा जीरा डालें। जीरा क्रैकल हो जाए तो उसमें प्याज डालें। प्याज को आपको बहुत ही ज़्यादा पकाना नहीं है, इसे बस हल्का सा रेड करना है, आपको ज़्यादा भूनना या पकाना नहीं है। फिर इसे बस थोड़ी देर सौटे करें। ये थोड़ा रेड हो चुका है, इसमें हल्दी पाउडर ऐड करें। इसे बारीक चॉप किया हुआ टमाटर डालें। टमाटर को भी आपको बहुत ज़्यादा नहीं पकाना है। फिर इसमें मसाला बहुत ही थोड़ा डालना है, मसाला ज़्यादा नहीं होना चाहिए। बस एक चौथाई चम्मच, एक चम्मच कसूरी मेथी ऐड करें, उसे भी अच्छे से मिक्स करें। फिर इसमें मूंग डालें। आप जल्दी में हो तो इसे गर्म पानी में भिगाएंगे तो 10 मिनट में भी हो सकता है, नहीं तो ऐसे आधा घंटा के लिए। और ये बहुत ही आसान है, आप जल्दी में हो तो इसे ज़रूर बनाएं। टेस्ट के हिसाब से नमक डालें। फिर इसमें एक से डेढ़ कप तक पानी डालें। आपको इसको दाल के जैसे नहीं बनाना है, पानी कम ही डालना है। आपको इसे सब्जी के जैसे बनाना है। फिर से हाई फ्लेम पे थोड़ा बॉईल करें। उसके बाद इसे एकदम लो फ्लेम पे ढक करके आपको 10 से 15 मिनट तक पकाना है। आपका दाल गलना नहीं चाहिए, बस वो पक जाए, लेकिन आपके दाल जैसे गलने नहीं चाहिए। अभी इसका मेन तड़का बाकी है, अभी रेडी हो चुका है, लेकिन इसका मेन तड़का बाकी है। तड़का रेडी करने के लिए एक पैन में एक देसी घी लें, एक चम्मच, उसमें थोड़ा सा जीरा डालें, एक चौथाई चम्मच कसूरी मेथी, एक लाल मिर्च। आपको तड़के को जलाना नहीं है, बस ये हल्का सा रेड होना चाहिए। फिर तड़का दे। फ्रेंड्स, ये बहुत ही ज़्यादा टेस्टी है। आपको लग रहा है ये बहुत ही सिंपल रेसिपी है, लेकिन आप इसे एक बार ट्राई करेंगे तो इसे बार बार ज़रूर बनाएंगे। इसे सर्व करने के टाइम पे इसे प्याज और नींबू के साथ ले, इसका टेस्ट बहुत ही ज़्यादा बढ़ जाएगा। फ्रेंड्स, ये बहुत ही टेस्टी है। वीडियो अच्छी लगी लाइक करें। Thank you friends, Radhe Radhe.